C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा सात के लिए Urdu की पाठ्य पुस्तक Apni Zaban भाग दो।
Apni Zaban, सातवीं जमात के लिए Urdu की दरसी किताब।
आइए सुनते हैं Apni Zaban भाग दो का अठारहवां सबक।
सबक नंबर 18, Aadivaasi. सफ़ा नंबर 125।
हिंदुस्तान एक वसी मुल्क है। यहाँ अगर एक तरफ बड़े बड़े हमवार और ज़रख़ेज़ मैदानी इलाके हैं तो दूसरी तरफ ऊंचे ऊंचे पहाड़ हैं, गहरी वादियां हैं और दूर दूर तक फैले हुए जंगलात हैं। बाज़ इलाके आबादियों से दूर हैं और वहां पहुंचना बहुत मुश्किल है। पुराने ज़माने में दुनिया के दूसरे हिस्सों से बहुत से लोग हिंदुस्तान आते रहे। ये सिलसिला हजारों बरस तक चलता रहा। नए आने वालों और पुराने बसने वालों में टकराव भी हुआ, लेकिन फिर वो सब यहीं की आबादी में घुल मिल गए। इस तरह ज़बान, तहजीब और मज़हब के एतबार से मुख्तलिफ गिरोहों की मिली जुली आबादियां कायम हो गईं। अलबत्ता कुछ लोग जंगलों और पहाड़ों में जाकर रहने लगे। आज भी मुल्क के दूर दराज मकामात पर कुछ लोग आम आबादी से अलग थलग अपने पुराने ढंग से जिंदगी गुजारते हैं। यही लोग Aadivaasi यानी पुराने बसने वाले कहलाते हैं।
सफ़ा नंबर 126।
ऐसे लोगों की खासी तादाद मुल्क के पहाड़ी सिलसिलों और जंगलों में रहती है। आदिवासियों के मुख्तलिफ गिरोह मुख्तलिफ इलाकों में आबाद हैं और हर गिरोह की अपनी अपनी खुसूसियात हैं। हिंदुस्तान के Aadivaasi कबीले तीन बड़े खित्तों में बसे हैं। एक जुनूबी हिंद के साहिल समंदर के पहाड़ी इलाकों में, दूसरे वस्ती हिंदुस्तान के पहाड़ों और जंगलों में और तीसरे मुल्क के शिमाल मशरक़ी इलाकों में। वस्ती हिंदुस्तान में जो कबीले आबाद हैं उनमें संथाल, भील, गोंड और मुंडा काबिल ज़िक्र हैं। कदो कामत और रहन सहन के एतबार से ये बड़ी हद तक एक दूसरे से मुमासलत रखते हैं। कुछ गिरोह नेफा और पहाड़ी इलाकों में आबाद हैं। इनमें गारो, खासी, नागा और दूसरे बहुत से कबाइल हैं।
इनके अलावा जज़ायर, अंडमान और निकोबार में भी आदिवासियों की छोटी छोटी आबादियाँ हैं। उनमें कुछ कबीले ऐसे भी हैं जो दुनिया के कदीम तरीन इंसानों में शुमार किए जाते हैं। जनूबी हिंदुस्तान में भी आदिवासियों के बहुत से कबीले आबाद हैं। इन सब कबीलों की शक्ल सूरत और तौर तरीक़े बहुत कुछ मिलते जुलते हैं। हिंदुस्तान की आबादी में ये कबीले कदीम तरीन कहे जा सकते हैं। ज़्यादातर कबायली आबादी शिकार करके अपना पेट पालती है। जुनूब में मगरबी साहिल का इलाका नबाताती दौलत से मालामाल है। यहाँ जंगली जानवरों की भी बहुतात है। हाथी, शेर, रीछ और भैंसे यहाँ बकसरत मिलते हैं। इन पहाड़ियों में आबाद कबाइल खाना बदोश हैं और एक जगह से दूसरी जगह आते जाते रहते हैं। दस बारह खानदानों के लोग इकट्ठे रहते हैं। वो पहाड़ों की ऊँची चोटियों पर पानी के चश्मों के करीब झोंपड़े बनाते हैं। एक ही झोपड़े में दो खानदान हों तो बीच में पर्दे के तौर पर टट्टी लगा दी जाती है। मकान बनाने से इनको ज़्यादा दिलचस्पी नहीं, क्योंकि इनके गुजर बसर का दारोमदार खेती बाड़ी के बजाय जंगल की पैदावार और शिकार पर है। जंगल की पैदावार में शहद, जंगली पौधों की नर्म जड़ और जंगली फल फूल शामिल हैं।
सफ़ा नंबर 127।
शहद इकट्ठा करने के लिए ये उन दरख्तों की तलाश में रहते हैं जहाँ शहद की मक्खियाँ छत्ते बनाती हैं। ये उन दरख्तों में खूंटियाँ गाड़ देते हैं ताकि उन पर चढ़ने में आसानी हो। आमतौर पर बरसात में बारिश के बाद ये लोग रात के वक्त छत्तों के करीब जाते हैं। एक हाथ में जलती हुई मशाल लिए रहते हैं ताकि शोले की चमक और धुएँ की वजह से मक्खियाँ डंक ना मार सकें। शहद इकट्ठा करने का काम हफ्तों तक जारी रहता है। रात को जंगली जानवरों से हिफाजत के लिए आग जलाते हैं। अक्सर चट्टानों के अंदर भी शहद के छत्ते मिल जाते हैं। ये लोग रस्सियों की मदद से मुश्किल से मुश्किल जगह पर भी पहुँच जाते हैं और शहद निकाल लाते हैं। Aadivaasi नर्म जड़ों को भून कर खाते हैं। बहुत सी जड़ें आलू, शकरकंद वगैरह जैसी होती हैं। कुछ जड़ें उबाल कर खाते हैं और कुछ को सुखाकर आटे की तरह पीस लेते हैं और उनसे खाने की दूसरी चीज़ें तैयार करते हैं।
सफ़ा नंबर 128।
आदिवासियों के लिए जंगली जानवरों के शिकार की बड़ी अहमियत है। ये लोग शिकार के लिए कुत्तों की मदद लेते हैं। जनूबी हिंदुस्तान में हिरनों की कसरत है। कुत्तों की मदद से ये हिरनों को तंग घाटियों के रास्ते चश्मों के किनारों तक ले आते हैं और फिर हर तरफ़ से उनका रास्ता बंद कर देते हैं। हिरनों को बचने के लिए पानी में कूदना पड़ता है। पानी में तैरते हुए हिरनों की रफ्तार सुस्त हो जाती है और इस तरह Aadivaasi उनको पकड़ लेते हैं। उनका गोश्त खा लिया जाता है और खाल ओढ़ने, बिछाने और पोशाक बनाने के काम आती है। कभी ये हिरन को खाल समेत भून लेते हैं और बड़ी रग़बत से खाते हैं। मछली का शिकार भी इनका महबूब मशगला है। ये लोग पानी को गढ़ों में रोक लेते हैं। इनमें मछलियाँ पल जाती हैं तो पानी में किसी दरख्त की छाल का सुफूफ छिड़क देते हैं। सुफूफ पानी में मिलते ही मछलियाँ बेदम होने लगती हैं और उन्हें ये पकड़ लेते हैं। मछली के शिकार में औरतें और बच्चे भी शौक से हिस्सा लेते हैं। अस्तहे, कछुए, जंगली चूहे और बंदर भी इनके शिकार का हिस्सा बनते हैं।
सफ़ा नंबर एक सौ उनतीस।
सदियों से Aadivaasi लोग दुश्वार गुजार और दूर दराज इलाकों में मेहनत, मशक्कत, मुफलिसी और पसमानदगी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, लेकिन कुदरत ने उनको कनात की बड़ी दौलत दी है। ये ना सिर्फ़ अपनी मशक्कत की ज़िंदगी को हँसी खुशी गुजारते हैं, बल्कि अपने लोकगीतों, नाचों और तरह तरह की तकरीबों से ज़िंदगी की खुशियों में इजाफा भी करते रहते हैं। ये मिलजुल कर रहते हैं, एक दूसरे के दुख सुख में बराबर के शरीक होते हैं और जी भर के ज़िंदगी से लुत्फ़अंदोज़ होते हैं। Aadivaasi हमारे मुल्क की रंगारंग ज़िंदगी का निहायत अहम हिस्सा हैं। इनके तौर तरीक़े और रस्म रिवाज न सिर्फ़ कदीम हिंदुस्तान की याद दिलाते हैं, बल्कि ये हमारी कौमी तारीख़ का हिस्सा हैं। मुल्क की तरक्की के साथ साथ आदिवासियों की ज़रूरतों और तालीम और तरबियत पर भी तवज्जो हो रही है।
सफ़ा नंबर एक सौ तीस। मानी याद कीजिए। हमवार,
बराबर।
क़द-क़ामत,
डील डॉल।
क़बाइल,
कबीले की जमा, गिरोह की शक्ल में रहने वाले कदीम बाशिंदे।
क़दीम तरीन,
सबसे ज़्यादा पुराना।
नबातात,
पेड़ पौधे।
टट्टी,
बाँस या सरकंडों का बना हुआ छोटा पर्दा।
रग़बत,
शौक।
महबूब मशग़ला,
पसंदीदा काम।
सुफ़ूफ़,
पिसी हुई चीज़, पाउडर।
दुश्वार गुजार,
मुश्किल,
दूर दराज का,
बहुत दूर का,
पसमानदगी,
पिछड़ापन,
कनात,
जो कुछ मिल जाए उस पर खुश रहना,
लुत्फ़अंदोज़ होना।
मज़े लेना।
सोचिए और बताइए। सवाल एक,
Aadivaasi किसे कहते हैं?
सवाल दो,
हिंदुस्तान के Aadivaasi कबीले कहाँ कहाँ आबाद हैं और उनकी क्या खुसूसियात हैं?
सवाल तीन,
आदिवासियों की आम ग़िज़ा क्या है?
सवाल चार,
जुनूब मगरबी साहिल पर आबाद कबाइल किस तरह ज़िंदगी गुजारते हैं?
सवाल पाँच,
Aadivaasi दरख्तों से शहद किस तरह हासिल करते हैं?
सवाल छः,
Aadivaasi हिरन और मछली का शिकार किस तरह करते हैं?
सवाल सात।
कुदरत ने आदिवासियों को किस दौलत से नवाजा है?
सफ़ा नंबर एक सौ इकतीस। खाली जगह को भरिए। एक, नए आने वालों और पुराने बसने वालों में खाली जगह भी हुआ।
दो, जुनूबी हिंदुस्तान में भी आदिवासियों के बहुत से खाली जगह आबाद हैं।
तीन, वो पहाड़ों की खाली जगह चोटियों पर पानी के खाली जगह के करीब खाली जगह बनाते हैं।
चार, आदिवासियों के लिए खाली जगह जानवरों के शिकार की बड़ी खाली जगह है।
पाँच, मछली के शिकार में खाली जगह और बच्चे भी खाली जगह से हिस्सा लेते हैं।
छह, Aadivaasi हमारे खाली जगह की रंगारंग ज़िंदगी का खाली जगह अहम हिस्सा हैं।
दिए हुए लफ्ज़ों को जुमलों में इस्तेमाल कीजिए।
दूर दराज,
कदो कामत,
खाना बदोश,
दारोमदार।
दुश्वार गुजार।
बताइए कि दिए गए बयान सही हैं या गलत। एक, बाज़ इलाके आबादियों से दूर हैं और वहाँ पहुँचना बहुत मुश्किल है। सही या गलत?
दो, जो लोग आम आबादी के साथ मिलजुल कर नए ढंग से ज़िंदगी गुजारते हैं, उन्हें Aadivaasi कहते हैं। सही या गलत?
तीन, वस्ती हिंदुस्तान के कबीले बड़ी हद तक एक दूसरे से मिलते जुलते हैं। सही या गलत?
चार, ज़्यादातर कबायली आबादी खेती बाड़ी करके अपना पेट पालती है, सही या गलत?
पाँच, पानी में तैरते हुए हिरनों की रफ्तार बहुत तेज़ हो जाती है। सही या गलत?
छह, पानी में सुफूफ मिलते ही मछलियाँ उसे खाने लगती हैं, सही या गलत?
सात, आदिवासियों के तौर तरीक़े और रस्म रिवाज कदीम हिंदुस्तान की याद दिलाते हैं। सही या गलत? सफ़ा नंबर 132। इन लफ्ज़ों के वाहिद लिखिए।
जंगलात,
मज़ाहिब,
मकामात,
ममालिक,
खुसूसियात,
क़बाइल,
मकानात,
मुश्किलात,
तकरीबात।
तरक्कियात। अमली काम।
आदिवासियों के बारे में दस जुमले लिखिए।
गौर करने की बात।
Aadivaasi दुनिया के सभी इलाकों में पाए जाते हैं। उनके अपने मज़हब, अपने देवता और अपने त्यौहार होते हैं।
आदिवासियों की ज़िंदगी मामूली और महदूद होती है। ये लोग तेज़ तर्रार नहीं होते हैं, ना ही तालीम हासिल कर पाते हैं, इसलिए ज़िंदगी में तरक्की भी नहीं कर पाते हैं। बेशतर Aadivaasi बहुत कम लिबास पहनते हैं और उनके हथियार आज भी तीर कमान और भाला वगैरह होते हैं।
हिंदुस्तान में मध्य प्रदेश, बंगाल, उड़ीसा, गुजरात, आंध्र प्रदेश, कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, तमिलनाडु, राजस्थान और महाराष्ट्र के सूबों में आदिवासियों की काफ़ी तादाद पाई जाती है। पिछले सालों में आदिवासियों की बड़ी आबादी वाले दो सूबे झारखंड और छत्तीसगढ़ बनाए गए हैं। उनकी तरक्की के लिए इन सूबों में खुसूसी इक़दाम किए जा रहे हैं।
इसी के साथ Apni Zaban भाग दो का अठारहवां सबक यहाँ ख़त्म हुआ। इसके बाद सबक उन्नीस आता है। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.